हेलो दोस्तों, क्या हालचाल? मेरा नाम है विकास और अगर आप लोग भी अपना कोई बिजनेस, वेबसाइट, YouTube Channel या फिर ब्लॉग स्टार्ट करने का सोच रहे हो, लेकिन आपको इनिशियल लेवल की जितनी भी चीजें होती हैं कि अपने बिजनेस का, ब्लॉग का, वेबसाइट का नाम क्या रखें, लोगो कहां से बनाएं, इसकी ब्रांडिंग किस तरह से करें, ये सब चीजों को लेकर प्रॉब्लम आती है ना, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए होने वाला है। इस वीडियो के खत्म होते होते आप लोगों को पता चल जाएगा कि अपने उस आइडिया को आपको एग्जीक्यूट कैसे करना है, इनिशियल वाली जितनी भी चीजें होती हैं वो आपको तैयार कैसे करनी है। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना एंड फटाफट से आज की वीडियो शुरू करते हैं। ओके, तो जब भी हम कोई नया आइडिया या फिर बिजनेस या फिर वेबसाइट, YouTube Channel, जो भी आप लोगों को कहना है, उसे जब हम लोग एग्जीक्यूट करने वाले होते हैं तो वहां पे हमें सबसे पहली चीज जो पता होनी चाहिए या फिर हमारे माइंड को क्लियर होनी चाहिए वो है उस आइडिया का नाम। आपके वेबसाइट का, YouTube Channel का, बिजनेस का, जो भी चीज है, नाम आप लोगों को क्लियर होना चाहिए। और हम में से बहुत सारे लोग इतने ज्यादा क्रिएटिव नहीं होते कि एक अच्छा और सूटेबल नाम सोच सकें, जबकि नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम में वजन होना चाहिए। तो देखो, इस चीज के लिए ना मैं आपको एक सिंपल सी वेबसाइट बताता हूं जिसका नाम है नेमीफाई डॉट टेक। इस वेबसाइट पे आपको चले जाना है, वेल चले क्या जाना है, चल के देख ही लेते हैं कि किस तरह से आप एक अच्छा नाम अपने बिजनेस के लिए चूज कर सकते हो। ओके, तो अभी हम लोग आ चुके हैं नेमीफाई के वेबसाइट पे। यहाँ पे आप लोग इसका इंटरफेस देख सकते हो। नीचे आपको एक छोटा सा इंस्ट्रक्शन देते हुए लाइन लिखी गई है कि आपको अपने जो भी आइडिया है, जो भी बिजनेस है, उससे रिलेटेड दो तीन कीवर्ड यहाँ पे लिख देने हैं। अब मैं यहाँ पे लिखने वाला हूं टेक YouTube Channel. आप लोग जिस आइडिया पे काम करना चाहते हो सिंपली लिख सकते हो। जनरेट नेम्स पे आप लोग क्लिक करोगे तो यहां पे आपको कुछ ही सेकंड्स के अंदर कुछ नेम्स देखने मिल जाएंगे। तो ये आप लोग देख सकते हो, काफी सारे नाम यहां पे इसने सजेस्ट कर दिए हैं जिनमें से आप लोग चूज कर सकते हो। और सिर्फ इतना ही नहीं, यहां जाकर के आप लोग कैटेगरी भी चूज कर सकते हो कि किस कैटेगरी का आपका बिजनेस होने वाला है। तो अभी यहाँ पे सॉफ्टवेयर है जो कि मेरे हिसाब से सही काम कर रहा है। एंड यहाँ पे आपको कुछ फिल्टर्स भी देखने को मिल जाते हैं जिनमें one word, two word, multi word, और आप अपने हिसाब से यहाँ पे चूज कर सकते हो कि किस तरह का आपका नाम होना चाहिए। तो देखो, tech rise, tech dog, tech feed, make labs, tech leader, do tech, tech tilt, मतलब बहुत सारे अमेजिंग अमेजिंग नाम हैं जिनमें से आप लोग चूज कर सकते हो। तो पहली प्रॉब्लम तो आप लोगों की सॉल्व हो गई, आपके आइडिया के लिए एक अच्छा नाम डेफिनेटली आपको यहां से मिल जाने वाला है। अब इसके बाद में आता है दूसरी चीज, यानी कि हमारा कोई बिजनेस है, कोई भी पेज वगैरह कुछ भी है, तो उसके लिए हमें हर सोशल मीडिया पे अवेलेबल होना चाहिए, एटलीस्ट जिनको लोग यूज करते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम और जो भी आपके शॉर्ट वीडियोस वगैरह हैं। तो आप यूजर नेम कैसे चेक करोगे कि भाई मेरा जो यूजर नेम मैं डिसाइड करने वाला हूं नाम से मिलता हुआ वो अवेलेबल है या फिर नहीं है? तो इसके लिए भी एक वेबसाइट है, चलिए आ जाते हैं वापस स्क्रीन पे। ओके, तो नेम चेक की वेबसाइट पे हम लोग आ चुके हैं। यहां आने के बाद में हमें सिंपली अपना यूजर नेम जो भी हम लोग रखने वाले हैं वो डाल देना है। एग्जाम्पल के लिए मैं अभी अपना यूजर नेम चूज कर लेता हूं गीक के विकास, और यहां पे मैं सिंपली सर्च बटन को क्लिक कर दूंगा। इसके बाद में कुछ आपको डोमेन्स दिखेंगे जो कि अवेलेबल होंगे। हमें डोमेन से फिलहाल कोई काम नहीं है। चेक यूजर नेम आपको नीचे दिखेगा, शो मोर, शो मोर, शो मोर इसको जितने बार आप लोग चाहो कर सकते हो मतलब सारे ऑप्शन आपके खुल जाएँगे। तो यहाँ पे आपको सारी सोशल मीडिया वेबसाइट्स वगैरह दिख जाएँगी, जिस पे भी आपका यूज़र नेम अवेलेबल होगा, वो आपको ग्रीन कलर में दिखेगा, जहाँ अवेलेबल नहीं होगा, वो आपको रेड कलर में दिखेगा। अब ये रेड इसलिए दिख रहा है क्योंकि मैंने गीके Vikas already Facebook Reddit Twitter Blogger WordPress Pinterest इन सब पे क्लेम किया हुआ है और ये बाकी जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे भी। तो अगर आपको किसी और एडवांस जगह पे चाहिए, किसी और अलग जगह पे चाहिए तो आप लोग यहाँ से इजीली अपने नाम को क्लेम कर सकते हो। तो यूज़र नेम जो आपने डिसाइड किया है, उसकी अवेलेबिलिटी कैसे चेक कर सकते हो, वो आप लोगों को आ गया होगा। अब बात आती है लोगो पे। आप लोगो कैसे बना सकते हो? वैसे आप लोग अगर सर्च करोगे गूगल पे कि how to create logo for free तो आपको बहुत तरह की वेबसाइट मिल जाएँगी। लेकिन उसमें से एक सबसे सिंपल सी वेबसाइट है, जिसका मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ, वो है कैनवा डॉट कॉम आपको सिंपली वेबसाइट पर चले जाना है और चलिए दिखाई देता हूँ कैसे आपको पता लगाना है लोगों का। तो कैनवा पे हम लोग यहाँ आ चुके हैं। यहाँ आने के बाद में आपको सर्च वाला ऑप्शन मिलेगा। यहाँ आपको सिंपली जाकर के टाइप कर देना है लोगो। यहाँ काफ़ी सारे आपके सामने टेम्पलेट्स आ जाएँगे, जो कि ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और इसमें से आपको जो भी लोगो अच्छा लग रहा है, वो आप लोग चूज़ कर सकते हो। मान लो ये वाला मुझे सही लग रहा है तो इसको मैं फ़िलहाल सेलेक्ट कर लेता हूँ। एंड यहाँ जाने के बाद में सिंपली मैं इस पर डबल क्लिक करूँगा और यहाँ मैं सिंपली लिख दूँगा, मान लो मैं गी के विकास के लिए बनाता हूँ तो जी वी मैंने यहाँ पे लिख दिया और ऊपर जो ये आ रहा है, यहाँ भी हम एडिट कर लेंगे। इसके बाद में फुल हम इसको यहाँ पे लिख देंगे। तो कुछ इस तरह से कस्टमाइज करने के बाद में आपका लोगो यहाँ पे तैयार हो जाएगा। इसमें आप लोग चाहो तो एडिशनली कोई बैकग्राउंड वगैरह चेंज करना है तो वो चीज़ें भी बहुत ईजीली कर सकते हो। ओके तो लोगो आपको कैसे तैयार करना है वो भी मैंने बता दिया, कुछ ही सेकंड्स का खेल है। अब यहाँ पे एक मेन चीज़ आती है, उसको कहते हैं कलर पैलेट। बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स, आपका पेप्सी हो गया, कोक हो गया, या फिर आपका जोमेटो हो गया, पेटीएम हो गया, गूगल, मतलब हर ब्रांड का जो भी लोगो होता है ना, वो एवं हवा में नहीं बना दिया जाता। आपने सोचा होगा उसके ऊपर करोड़ों अरबों रुपए फूक दिए जाते हैं, तो उसके अंदर ना हर एक कलर जो इस्तेमाल किया जाता है वो किसी ना किसी चीज को इंडिकेट कर रहा होता है। एग्जाम्पल के लिए अगर हम ब्लू कलर की बात करते हैं तो वो हमें काफी ज्यादा साइलेंट वाली फीलिंग देता है, काफी काम वाली फीलिंग देता है। ब्लैक कलर की बात करते हैं तो ब्लैक कलर हमें सीरियसनेस को दर्शाता है। इसके अलावा रेड, येलो, ऑरेंज इन कलर की बात करते हैं तो वो थोड़ा सा भूख से जुड़े हुए होते हैं, इसीलिए काफी सारे रेस्टोरेंट इन कलर्स को इस्तेमाल में लेते हैं। तो अगर आप लोग भी अपने ब्रांड के लिए कोई कलर पैलेट चूज करना चाहते हो, लोगो वगैरह भी उसी तरह का आप लोग बना सकते हो, तो इसके लिए भी एक वेबसाइट है जो कि है यूमिंट। चलिए देख लेते हैं। ओके, तो ये हमारे सामने आ चुकी है यूमिंट की वेबसाइट। अब यहाँ पे आपको काफी सारे कस्टमाइजेशन ऑप्शंस मिल जाते हैं जिनको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग्स मिलती हैं। सबसे पहले तो लिंक टू दिस पेज, अगर आप किसी के साथ में शेयर करना चाहते हो। इसके अलावा दूसरा आपको जनरेशन मोड मिलेगा, जहां पे आप जनरेट किस तरह से करना चाहते हो, एआई की मदद से ट्रांसफॉर्म करना चाहते हो, डिफ्यूजन मॉडल पे करना चाहते हो, रैंडम करना चाहते हो, तो ये सब चीजें आप लोग ट्राई करके देखते हो अपने हिसाब से। कलर्स किस तरह के चाहिए, हाई कंट्रास्ट वाले चाहिए, ब्राइट चाहिए, पास्टल चाहिए, वाइब्रेंट चाहिए, डार्क, हाइपर। तो मैं इसको सब कुछ डिफॉल्ट रहने देता हूं।
यहाँ पे जैसे ही हम लोग जनरेट बटन दबाएंगे तो आप देख सकते हो काफी सारे कलर पैलेट्स आपके सामने आ जाएंगे, जिसमें आपको कुछ दो तीन चार कलर चुनिंदा दिखेंगे, जिनका इस्तेमाल आप अपने ब्लॉग, वेबसाइट, YouTube Channel की थीम वगैरह को करने में कर सकते हो। आपके जो भी बैनर वगैरह आप बनाना चाहते हो तो उन्हीं कलर के आप बनाओगे, वो काफी ज्यादा कूल लगता है। ओके, तो अब मुझे उम्मीद है इन सारी चीजों को देखने के बाद में आप लोगों को अगर इनिशियल लेवल पे कोई भी प्रॉब्लम आ रही थी अपने आइडिया को एग्जीक्यूट करने में, तो अब वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। नाम से लेकर उसकी ब्रांडिंग तक आप लोग सब कुछ कर सकते हो और अपने आइडिया को लाइव करा सकते हो। तो इंतजार किस बात का है, जाओ जल्दी से जिस चीज का मन बना के बैठे थे उसको लाइव करो। और अगर आप लोग कोई YouTube Channel या फिर ब्लॉग या फिर वेबसाइट बनाने का सोच रहे थे तो बॉस कंटेंट तो उस पर आप ही को लिखना पड़ेगा। उसमें मैं हो सकता है आने वाले दिनों में आपकी कोई मदद कर पाऊं, लेकिन फिलहाल जितना था स्टार्टिंग के लिए था वो मैं आपको बता चुका हूं। अब अगर इस वीडियो में से आपके लिए कुछ भी हेल्पफुल रहा तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मुझसे बात वगैरह करना चाहते हो तो मुझे फॉलो कर सकते हो मेरे Instagram पे। चैनल पे नए हो Subscribe कर लेना ऐसे और वीडियोस फ्यूचर में देखने के लिए। और मैं आपसे मिलता हूं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।